औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा जो लेक्चर है वो है एक्सरसाइज 10.2 क्लास फिफ्थ का मैथमेटिक्स, ठीक है। तो हमने पहले दो लेक्चर में हमने कहा एक्सरसाइज 10.1 कंप्लीट किया था, तो आज हम करेंगे 10.2, ठीक है। 10.2 में हमें क्या करना है, हमें कन्वर्ट करना है स्मॉलर यूनिट्स, स्मॉलर यूनिट को हमें क्या करना है, कन्वर्ट करना है बिगर यूनिट्स में। जैसे हमने इससे पहले वीडियो में हमने कहा था कि जो बिगर यूनिट्स है उसको कन्वर्ट करेंगे स्मॉलर यूनिट्स में, तो उसके लिए हमें क्या करना है, सीधा मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन 10.1 के क्वेश्चन हमने किया था। अब आज हमें क्या करना है, आ, हमें क्या करना है, स्मॉलर यूनिट्स को हमें चेंज करना है बिगर यूनिट्स में। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिया है डेज को क्या, फॉर एग्जांपल हमें यहाँ पे क्या दिया है, देखो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दिया है। 48 आवर्स को हमें क्या करना है, डेज में चेंज करना है, ठीक है। यानी कि डेज बड़ा है आवर्स से, तो 48 आवर्स को हमने डेज में चेंज किया, हमने डिवाइड किया, ठीक है। तो इसी तरह डिवाइड करना है। यानी देखो पहला एक्सरसाइज 10.2 का 10.2 क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है, convert the following into days and hours. इनको डेज और आवर्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है। डेज और आवर, आवर्स में तो पहले से है, डेज में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो पहला देखो फर्स्ट पार्ट क्या है, 568 आवर्स, 568 आवर्स इसको हमें डेज में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो देखो आवर्स हमारे पास छोटा है, डेज बड़ा है, तो हम क्या करेंगे, हमें क्या करना है, हमें सिंपल 568 को हमें ये पता होना चाहिए, जब कन्वर्ट करना है यूनिट्स में तो हमें उस यूनिट्स का नंबर पता होना चाहिए। जैसे यहाँ पे आवर्स को हमें डेज में कन्वर्ट करना है तो एक डेज में हमें कितना आवर्स होता है, 24 आवर्स होता है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ 1 डेज इक्वल टू 24 आवर्स, ठीक है। तो एक दिन में हमें 24 24 घंटा होता है। तो अब 568 आवर्स को हमें डेज में कन्वर्ट करना है तो 568 को सीधा क्या करो, डिवाइड कर दो 24 से, क्योंकि हमें 24 आवर्स में चेंज करने तो 24 से करना पड़ेगा, ठीक है। तो 24 से इसको क्या कर दो, डिवाइड कर दो, 24 टू ज़ा फोर्टी एट, यहाँ पे 8 बच गया, 88, 24 थ्री ज़ा सेवेंटी टू, तो यहाँ पे 8 और 2 6, 8 7 16 बच गया, ठीक है। तो ये 23 बच गया हमारे पास क्वेश्चन, ठीक है। और ये 16 हमारे पास बच गया रिमाइंडर, ठीक है, तो बस हमें क्वेश्चन निकल गया। 568 आवर्स को हम चेंज करेंगे डेज में तो 23 डेज और 16 रिमाइंडर हमारा <clears throat> क्या हो जाएगा, आवर्स हो जाएगा, और 23 जो है वो हम क्वेश्चन जो है हमारा वो डेज हो जाएगा। तो 568 आवर्स को हम चेंज करेंगे तो 23 डेज और 16 आवर्स, ये हो गया 568 आवर्स का हमारे पास चेंज किया हमने 568 आवर्स को डेज और आवर्स में। ठीक है, तो 23 डेज 16 आवर्स। इसी तरह सेकंड है हमारे पास 1040 आवर्स। 1040 आवर्स को हमें चेंज करना है डेज में। ठीक है, 1040 आवर्स को हमें डेज में चेंज करना है तो क्या करो, 1040 को हमें डिवाइड कर दो 24 से, क्योंकि एक आवर्स को डेज में चेंज करना है तो एक डेज में हमें 24 आवर्स होता है। ठीक है, तो 24 फोर ज़्यादा देंगे तो क्या हो जाएगा, फोर फोर ज़ा रफ लेकर यहाँ पे 24 ज़रबे फोर नाइन्टी सिक्स, ट्वेंटी फोर फोर ज़ा ये हो जाता है 96। तो यहाँ पे 14 में से 6 हो जाएगा 8। ठीक है, यहाँ पे 9, 9 में से 0 ये हो जाएगा 8, यहाँ पे 0 इधर निकालो 80, 24 थ्री ज़ा सेवेंटी टू, तो यहाँ पे बच गया 8। ठीक है, दिस इज रिमाइंडर, 8 जो वो रिमाइंडर है और ये है क्वेश्चन। तो 1040 आवर्स में कितना डेज आ गया, 43 डेज आ गया, 43 डेज और 8 आवर्स आ गया हमारे पास 104 आवर्स। ठीक है, 43 डेज और 8 आवर्स 104 आवर्स। ठीक है, तो इसी तरह बाकी क्वेश्चन 1020 से 1260 आवर्स को भी हमें चेंज करना है डेज और आवर्स में, 1608 आवर्स को भी हमें चेंज करना है डेज और आवर्स में। ठीक है, तो इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है convert the following into hours and minutes, यानी कि उनको आवर्स और मिनट्स में चेंज करना है। ठीक है, यहाँ पे डेज और आवर्स में चेंज किया था, यहाँ पे आवर्स और मिनट में चेंज करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है 560 मिनट, सेकंड, सेकंड का फर्स्ट पार्ट 560 मिनट, या हमारे पास 560 मिनट है तो 560 को चेंज करना है हमें आवर्स और मिनट्स में। तो हमें ये पता होना चाहिए पहले एक आवर्स में कितना मिनट होता है, 60 मिनट होता है। ठीक है, यानी कि एक आवर्स में हमारे पास 60 मिनट होता है। ठीक, तो यहाँ पे क्या करो, 560 को हमें 60 से डिवाइड कर दो। यहाँ पे 24 से डिवाइड किया था क्योंकि एक दिन में हमारे पास 24 आवर्स होता है। यहाँ पे 60 से डिवाइड करेंगे क्योंकि एक आवर्स में हमारे पास 60 मिनट होता है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसको 60 से डिवाइड करेंगे तो 60 सिक्सटी अगर नाइन जा, ठीक है, सिक्सटी नाइन जा नौ nine zero zero nine six जा फिफ्टी फोर, तो यहाँ पे बच गए ट्वेंटी। This is हमारे पास रिमाइंडर आ गया, यह हमारे पास ट्वेंटी हमारे पास रिमाइंडर आ गया, नाइन हमारे पास क्वोशेंट आ गया। तो यहाँ हमारे पास फाइव सिक्सटी मिनट को हमने आवर्स में चेंज करना है, तो कितना आवर्स हो जाएगा, नाइन आवर्स, ठीक है, नाइन आवर्स ट्वेंटी मिनट्स। ये हो गया हमारे पास रिमाइंडर जो है वो हमारे पास मिनट हो जाएगा, क्वेश्चन हमारे पास आवर्स हो जाएगा। तो 560 मिनट को मैंने चेंज किया आवर्स और मिनट्स में, तो नाइन आवर्स ट्वेंटी मिनट। इसी तरह second question thousand minute, thousand minute से, तो थाउजेंड को डिवाइड कर दो किससे, सिक्सटी से, ठीक है, सिक्सटी वन ज़ा सिक्सटी, यहाँ पे फोर्टी बच गया, जीरो, सिक्सटी एट ज़ा सिक्सटी सेवन ज़ा सिक्स, सिक्सटी सिक्स ज़ा six zero zero six three sixty, तो यहाँ पे बच गया जीरो फोर्टी बच गया, ठीक है। तो ये सिक्सटीन हमारे पास आ गया क्वेश्चन, ये फोर्टी हमारे पास आ गया रिमाइंडर। तो यहाँ पे आएगा थाउजेंड मिनट को हमने आवर्स में चेंज करना है, तो sixteen hours, sixteen hours forty minutes, इस तरह करना है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इसी तरह हमारे पास 200 मिनट को भी चेंज करना है, 979 मिनट्स को भी हमें चेंज करना है आवर्स और मिनट्स में। सीधा 200 को 60 से डिवाइड कर दो, 979 को 60 से डिवाइड कर दो, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन है। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा, मिनट्स और सेकंड में चेंज करना है, ठीक है। इनको सेकंड्स में दिया है हमें 780 सेकंड्स है, उसको मिनट्स और सेकंड में चेंज करना है। थर्ड का ए पार्ट 780 सेकंड्स, जैसे कि हमें पता है वन मिनट में कितना सेकंड होता है, सिक्सटी सेकंड होता है, वन मिनट बराबर होता है सिक्सटी सेकंड। तो क्या करो, फिर से सिक्सटी से सेवन एटी को हम डिवाइड करेंगे सिक्सटी से, ठीक है। सिक्सटी वन ज़ा sixty, eight eighteen one eighty, sixty three ज़ा वन एटी, ठीक है। तो यहाँ पे रिमाइंडर जीरो बच गया, इसका मतलब सेवन एटी सेकंड्स में आएगा, सेवन एटी सेकंड में आएगा थर्टीन मिनट, ठीक है, थर्टीन मिनट आएगा सेवन एटी सेकंड। ठीक, बी पार्ट और इसी तरह एक और क्वेश्चन है nine sixty second, nine sixty second, nine sixty second को क्या करना है, नाइन सिक्सटी को डिवाइड कर दो सिक्सटी से। हमें ये देखना है कि नाइन सिक्सटी सेकंड में कितना मिनट होता है। ठीक है, तो सिक्सटी से डिवाइड कर दो, सिक्सटी वन ज़ा सिक्सटी, सिक्स थ्री ज़ीरो, सिक्सटी सिक्स ज़ा थ्री सिक्सटी, तो यहाँ पे भी आ गया इज इक्वल टू कितना आ गया हमारे पास sixteen minute. Nine sixty second में हमारे पास आता है सिक्सटीन मिनट। ठीक है, क्योंकि रिमाइंडर जीरो बच गया तो सिक्सटीन मिनट। ये हो गया क्वेश्चन नंबर टेन पॉइंट टू का, टेन पॉइंट टू का एक्सरसाइज टेन पॉइंट टू का question number one, first, second और थर्ड। ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन है, आराम से घर पे ट्राई कीजिएगा। सिंपल क्या करना है, हमें डिवाइड करना है बस। हमें ये देखना है यूनिट को कि बड़ा यूनिट को छोटे यूनिट में चेंज करना है या छोटे यूनिट को बड़े यूनिट में चेंज करना है। अगर बड़ा यूनिट को छोटे यूनिट में चेंज करना है तो मल्टीप्लाई करना है, और छोटे यूनिट को अगर बड़े यूनिट में चेंज करना है तो डिवाइड करना है। ठीक है, बस यही करना है।